आप सभी को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम आज हम आम आदमी पार्टी की दस गारंटी रिलीज करने जा रहे हैं MCD के चुनाव आने वाले हैं, लोग बड़ी बेसबरी से MCD के चुनाव का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि 15 साल से लोगों के साथ धोखा हो रहा है हम जो कहते हैं वो करते हैं हमारी गारंटी होती है ये गारंटी कभी तूटती नहीं है जैसे फेविकल कोल का जोड कभी तूटता नहीं है वैसे आम आदमी पार्टी के गारंटी कभी तूटती नहीं है ये दूसरी पार्टी वाले वचन पत्र जारी करते हैं फिर पांच साल उस पे कुछ नहीं करते तो अगली बार कहते हैं नहीं इस बार संकल्प पत्र जारी करेंगे फिर उस पे भी कुछ नहीं करते तो अगली बार कहते हैं इस बार हम मैनिफेस्टो जो मर्जी कह लें इनकी नियत साफ नहीं है दूसरी पार्टी वालों के इन्होंने करना ही नहीं होता है जिस दिन चुनाव के नतीजे आते हैं उसके अगले दिन ही अपना मैनिफेस्टो वचन पत्र जो भी कहते हैं उसको फाड के रद्दी की टोकरी में फैंक देते हैं इन्होंने पिछली बार कई सारे प्रामिस किये थे उसमें से जो में में प्रामिस हैं वो मैं आपको बताता हूँ इन्होंने का था हम केजरीवाल हमको पैसे नहीं देता नगर निगम को अब हम केजरीवाल से पैसे नहीं मांगेंगे अब हम सेंट्रल गौर्मेंट से फंड ल पैसा एक नया पैसा चवणनी भी नहीं दी सेंट्रल गॉर्वर्मेंट ने एमसीडी को सेम पार्टी की सरकार है केवल राजनीती करते रहे केजरी वाल पैसे नहीं देता केजरी जबकि हमने बहुत पैसे दिये अभी मैं हिसाब ने लेकर आया पांच साल के अंदर हमने क्यों महीने दो महीने पहले इनके राष्ट्रे स्तर के नंबर तू नेता दिल्ली आये और आके कहते हैं जी केजरी वाल पैसे नहीं देता भारत के 75 साल के इतिहास में पहली बार हुआ ओग यह केंद्र सरकार आके कह रही है कि राज्य सरकार हमको पैसे नहीं देती अभी तक तो ह इन्होंने प्रामिस किया था किंदर से फंड लाएंगे एक पैसा नहीं लेके आई है इन्होंने का था नगर निगम की जितनी गलियां और सडकें उनको सब को चमका देंगे शांदार सडके बनाएंगे गलियां बनाएंगे गड़ा मुक्त करेंगे एक भी गली इन्होंने ठी पांच साल में एक भी गली ठीक ने के इन्होंने उल्टे जितनी और गलियां थी वो भी खराब हो गई इन्होंने का था कूड़ा मुक्त दिल्ली करेंगे चारों तरफ कूड़ाई कूड़ा आज दिल्ली के लोगों का शर्म से सर जुक जाता है घर से बाहर निकलते हैं नालियां भरी पड़ी है की चड़ से गलियों में कूड़ा यी कूड़ा पड़ा है कोई कूड़ा नी उठता कुछ नी उठता इन्होंने का था जो तीनों कूड़े के पहाड हैं वो खतम कर देंगे अब मैं इनके नेताओं को टीवी पे देख रहा हूं वो कह रहे हैं नहीं कूड़े के पहाड तो हर शहर में होते हैं मैं इन से पूछना था हूं लंडन में कहा हैं कूड़े के पार टोकियो में कहा हैं कूड़े के पार न्यू यॉर्क में कहा हैं कूड़े के पार वाशिंटन में कहा हैं कूड़े के पार पैरिस में कहा हैं कूड़े के पार कहते हैं कूड़े के बाड़ तो मतलब अब यह कह रहे हैं हो इनी सकते अब यह कह रहे हैं आब नहीं करेंगे हम पिछली बार जो वादा किया था वो जूठा था इन्होंने का था मार्केट्स की सफाई करेंगे वो नहीं की इन्होंने मार्केट्स के अंदर भी कूडाई सदर चले जाओ, कूडाई कूडा पढ़ा है, चारो तरफ सडकों पे कूडाई कूडा है, ब्रश्टाचार खतम करेंगे इन्होंने का, इन्होंने पिछली बार भी माना कि इनके सारे काउंसलर ब्रश्टाचारी हैं, तो इन्होंने सब की काट दी केवल टिक्टे काट देने से ब्रष्टाचार खतम हो जाता है केवल टिक्टे काट देने से उनको जेल भेजना चाहिए था अगर सारे ब्रष्टाचारी थे खुद माना इनोंने के सारे ब्रष्टाचारी हैं अब यह कह रहे हैं कि मौझूदा वाले भी सारे ब्रष् नहीं लिया चलो इनोंने जो प्रामिस किये थे वो तो नहीं किये इनोंने दिल्ली वालों की जिंदगी हराम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी इनोंने लोगों के काम रोकने में दिल्ली सरकार के काम रोकने में दिल्ली वालों की जिंदगी तबाह करने में कोई कसर नहीं दिये, योगा क्लासिस कौन बंद कराता है, योग सिखाने का पुन्य होता है, योग कराने का पुन्य होता है, योगा से लोगों की सेहत अच्छी रहती है, दिमाग अच्छा रहता है, वो भी इन्होंने क्लासिस बंद करा दी, मुझे बहुत तकलीफ होई थी उस दिन, उस द जाल रहा है जी पिछले तीन साल से एक कैम्पेंच चलाते हैं जिसका बड़ा अच्छा कि रेड लाइट ओफ रेड लाइट ओन गाड़ी ओफ होनी चाहिए भई रेड लाइट अगर ओन हो जाए तो गाड़ी अगर आदमी ओफ कर दे तो काफी तेल बचता है पुलुशन खत काम रोकने वालों को वोट मत देना काम करने वालों को वोट देना योगा रोकने वालों को वोट मत देना योगा करवाने वालों को वोट देना स्कूल बनाने वालों को वोट देना गाली देने वाले और लड़ाई जगडा करने वालों को वोट मत देना दिल्ली रोकने वा दिल्ली चलाने वालों को वोट देना देश रोकने वालों को वोट मत देना देश को नंबर वन बनाने वालों को वोट देना आज हम ये दस गारंटी जारी कर रहे हैं और मैं दिल्ली के लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जैसे पिछली बार हमने जितनी गारंटी दी थी, सब के उपर काम चल रहा है, काम किया, कई गारंटी पूरी की, कई गारंटी ओपर काम चल रहा है, ऐसे ही MCD की भी सभी गारंटी ओपर 10 की 10 गारंटी को हम अगले चुनाव के पहले पूरा करेंगे, पहली गारंटी है, दि पड़ी हैं दिल्ली को साफ और सुन्दर बनाएंगे कोई भी आएगा खुद के लिए भी गर्व की बात होगी साफ सुथरी सड़कों पे चलेंगे मन लगेगा और बाहर से भी कोई आएगा कहेगा हाँ यार दिल्ली सुन्दर शेहर हो गया पहली चीज की दिल्ली में जो ती अब इनोंने कई प्लानिंग कर अखिया कोई कहरा सोला नए पहाड बनेंगे कोई कहरा बीस बनेंगे कोई कहरा पच्चयों कि जो माजूदा तीनो कूड़े के पहाड़े उस पर और कूड़ा डालने में दिक्कत हो रही है वो अनस्टेबल हो गया है वो गिर सकते हैं करेंगे ही करेंगे कोई भी नया कूड़े का पहाड दिल्ली के अंदर नहीं बनने देंगे कोई नया लैंड फिल साइट नहीं होगा और कूड़े के निस्तारन कोई रॉकेट साइंस नहीं है पूरी दुनिया कर रही है हम डंडन से एक्सपर्स को बुलाएंगे पैरिस से टोकियो से बिलाएंगे global experts को बुलाएंगे जैसे दुनिया के बाकी शहर अपने कुड़े के निस्तारण को कर रहे हैं हम भी कुड़े के निस्तारण को बाकी शहरों की तरह करेंगे ऐसा क्या है नियत होनी चाहिए इनकी नियत खराब है सडकों और गलियों की दूसरा भरश्टा चार मुक्त MCD होगी। दूसरी गारंटĩह भरश्टा चार मुक्त। ये बिल्डिंग डिपार्टमेंट में सबसे ज्यादा एस्पेशली भरश्टा चार होता है। तो बिल्डिंग में जितनी नई बिल्डिंग और मकान के नक्षे पास किये जाते हैं, उनके प्रोसेस को बेहद सरल बनाएंगे और आपको नक्षे पास कराने का सारा प्रोसीजर ओनलाइन करेंगे ताकि आपको कम से कम इंटरेक्शन करना पड़े, जैसे दिल्ली के अपार्ट्मेंट ही बंद कर दिये, सब कुछ ऑनलाइन होता है, आपको किसी दलाल के चकरनी काटने, किसी अफसर के चकरनी काटने, घर बेठे सारा काम हो जाता है, ऐसे ही नई बिल्डिंग और मकान के नक्षे पास करानी के प्रक्रिया को बहुत सरल किया जाएगा, हम जा परिवार बढ़ा हो जाता है, छोटे मोटे violation कर लेते हैं, किसी ने च्छजा आगे कर लिया, किसी ने थोड़ा सा वो आगे कर लिया, उसके उपर फिर महीना बांध लेते हैं ये लोग, उसके उपर blackmailing करते हैं, तोडने पहुंच जाते हैं, तो एक इसके उपर policy scheme लाई ज ताकि जन्ता को किसी तरह की बलेक मिलिंग का शिकार ना होना पड़े. पार्किन्ग की समस्याओं से मुक्ते दिलाएंगे दिलि में पार्किन्ग की बहुत बढ़ी प्रॉब्लम है. इसका स्थाई और व्यवारिक समधान निकाला जाएगा. चौथा, अवारा पशुओं से दिल्ली के लोगों को मुक्ते दिलाएंगे अवारा कुत्ते हैं, गाएं, बंदर हैं इनकी समस्या से दिल्ली को निजात दिलाई जाएगी पांचवाँ, जितनी नगर निगम की सडकें और गलियां हैं वो सारी तूटी फूटी हैं नगर निगम के स्कूलों की और नगर निगम के अस्पताल और डेस्पेंसरियों की भी बहुत बुरी हालत है दिल्ली के सरकार के हमने सारे स्कूल और अस्पताल अच्छे कर दिये उसी तरज पे नगर निगम के स्कूल और अस्पताल भी शानदार बनाएंगे साथमा जितने पार्क है नगर निगम के उतना बुरा हाल है पार्कों का दिल्ली के सारे नगर निगम के भी सारे पार्कों को शानदार बनाएंगे और मेरा सपना है कि दिल्ली को पार्कों की नगरी बनाया जाएगा सुन्दर साफ सुत्रे पार्कों की नगरी बनाया जाएगा आठवा जितने कच्चे करमचारी हैं उनको पक्का किया जाएगा और अभी कई-कई महीनों तक करमचारीों की तंखानी मिलती सब के अकाउंट में पहले हफ्ते के अंदर साथ तारिक के पहले पहले अकाउंट में पैसे पहुंच जाएंगे कहीं से लाओं में पैसे लेकिन ये मेरी गारंटी है कि हर करमचारी को टाइम पे तंखा मिलनी चलो जाएगी नौवा व्यापारी बहुत दुखी हैं MCD से व्यापारियों को मैं खास कर कहना चाहता हूँ आपको लाइसेंस लेने पड़ते हैं उसमें पैसे देने पड़ते हैं धक्के खाने पड़ते हैं लाइसेंस लेने की पूरी प्रक्रिया को इतना सिंप्लिफाई कर देंगे और online कर देंगे कि आपको automatic license मिलने चालो हो जाएंगे conversion fees के नाम पे आप से पैसे वसूले गए parking fees के नाम पे पैसे वसूले गए ये खतम कर देंगे conversion fees और parking fees और जितना inspector राज है inspector राज को खतम किया जाएगा और जो दुकाने seal की गई है उन सील दुकानों को खोला जाएगा और भी केवल इतनी नहीं है वेपारियों की तो बहुत सारी समस्या है मैं पूरे वेपारी समाज से कहना चाहता हूँ कि आप चिंता मत कीजिए अपने भाई पे भरोसा कीजिए वेपारियों को अच्छा महौल देंगे वेपार करने के लिए दस्वा रेड़ी पट्री वालों को बहुत दिक्कत होती है MCD वाले बहुत परिशान MCD के लोग बहुत परिशान करते हैं उनके लिए भी जोन्स बनाए जाएंगे वेंडिंग जोन्स जो MCD की वजए से अभी तक पास दिल्ली सरकार ने तो नीती दो-तिन साल पहले बना दी थी लेकिन MCD ने उसको लागू नहीं किया वेंडिंग जोन बनाएंगे उनको प्रॉपर लाइसंस देंगे और उनको साफ सुथरे वेंडिंग जोन बनाएंगे उनको भी ब्रष्टाचार से मुक्ति दिलाएंगे कोई उनसे पैसे वसूली नहीं होगा उनको एक लीगल कानूनी तोर पे उनको जिंदगी जीने का अधिकार देंगे तो मोटे-मोटे तोर पे ये दस गारेंटीज हैं अगर आपके दो-तीन प्रश्ण हैं कोई तो बता दीजे अब ये वचन पत्र लेके आएं ये भी साथ तारीकों नतीजें आठ तारीकों कोड़े में फैंक देंगे वो दे नहीं सकती है MCD वो तो DDA करती है वो तो इनसे हम करा लेंगे आप चिंता ना करो इस बार BJP की 20 से कम सीट आएंगे काओ तो में लिखके दे देता हूं डेख ले ना साथ तारीकों नतीजें आएंगे फंड में कह रहा हूं ना कहीं से ले के आँँ पहले ये कहते थे दिल्ली सरकार में फंड की चिंता है हमारे टाइम में तो समस्या नहीं केंदर सरकार ने दिल्ली सरकार को नया पैसा नहीं दिया हमारा जो हक था वो भी नहीं दिया दिल्ली सरकार को, कुछ नहीं दिया, हम तो नहीं चिल लाए, बच्चों की तिने नहीं रोते हम, गाली गलोज नहीं करते, लड़ाई जगड़ा नहीं करते, काम करते हैं, ब्रष्टा चार खतम कर दो, पैसे ही पैसे आ जाएंगे, फिर हो सकता, M.C.D. से थोड़ा सा पैसा, बहुत ज़्यादा, आज पूरे देश में भारते जंता पार्टी डरती है, तो केवल आम आदमी पार्टी से डरती है, और आम आदमी पार्टी को रोकने के लिए इन्होंने दोनों चुनाव साथ कराएं, कि आम आदमी पार्टी के जो रिसोर्सेज हैं, केजरीवाल का जनता ताकतवर है जनता ने मन बना लिया कि M.C.D. में भी हमें आम आदमी पार्टी को लाना है और गुजरात में भी आम आदमी पार्टी को लाना है तो यह जो मर्जी शडेंत्र रच लें उसका कोई असर नहीं होने वाला वहां भी करेंगे यहां भी करेंगे जनता के साथ मिलके करेंगे सब करेंगे सब होगा उपर वाला हमारे साथ है उपर वाला सच के साथ होता है हम लड़ाई जगडा नहीं करते हम गुंडागरदी नहीं करते हैं और जो हम करते हैं हम बिजली मुफ्त करते हैं ये नहीं कर सकते हैं हम 24 घंटे बिजली देते हैं मुफ्त में देते हैं ये उपर वाले से वर्दान मिला हुआ है मिर को इनको नहीं मिला हुआ ये जादू मैं वो सतिंदर जा नहीं कर सकता है, आज तक 75 साल में कोई पैदा ही नहीं हुआ इस देश में जो अस्पताल ठीक कर दे, मौला क्लिनिक बना दे अब हो गया, देखो उसके उपर आरोप प्रत्यारोप से फाइदा नहीं, अब आगे बढ़ते हैं, वो अब रुकने वाला तो है नहीं, अब हो गया, एक ही है, चलिए थैंक यू, आप सब लोग भी वोट देना, ये सारी गारेंटी पूरी करूँगा मैं पाइद आरोफा आरोफा नहीं, अब हो अब आगे में से फची को भी वोड़ी करूँगा मैं आप संटी चोल मेरा नंग देब संती चोल मेरा नंग देब संथी